हर हर महादेव मित्रो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप अच्छे होंगे स्वस्त होंगे एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के मैध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि एन नाम वाले जातक एबं जेड नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदि आप यह जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में इस पेसल रासी को आपको सब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबम वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए आप वीडियो की सुरुवात करते हैं मित्रो N नाम वाले जातक एबम Z नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता बहुत जयादा होती है इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी के प्रती बहुत जयादा सम मर्थन बहुत ज्यादा करते हैं एबम कभी भी अपने जीवन में अपने जीवन साथी के साथ में कोई भी छल कपट या कोई भी धोखा धड़ी नहीं करते हैं मित्रो इसके अलाबा यदि हम एन नाम वालों की बात करें तो एन नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो अपने जीवन के यात्रा में बहुत ज्यादा शांत बहुत ज्यादा गंभीर होते हैं ये कभी भी अपने जीवन में किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं करते हैं अगर किसी भी काम को करना है, तो काम को कड़ेंगे, लेकिन उस काम को करने से पहले उसके बाड़े में साड़ी बातों को पता करते हैं, उसकी सकारात्मक बातें, उसकी नकारात्मक बातें, दोनों बातों को पता करने के बाद, उन बातों पर कोई भी विचार करते हैं, कोई भी फैसला करते हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दे इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो शुभाब से थोड़े बहुत जिती होते हैं थोड़े बहुत हठीले होते हैं एबं ये अपने जीवन के यात्रा में अपने जिद के सामने में अपने हठ के सामने में किसी और इंसान क बातों को किसी और इंसान के विचारों को महत्त नहीं देते हैं वैसे इसके अलावा इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो शुभाब से बहुत जयादा धैर रिवान होते हैं ये अपने जीवन के यात्रा में किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं करते हैं अगर किसी भी काम को करना है तो ये उस काम को कड़ेंगी लेकिन उस काम को करने से पहले उसके बाड़े में साड़ी बातों को पता करते हैं उसकी सकारात्मक बाते उसकी नकारात्मक बाते दोनों बातों को पता करते हैं इब हम दोनों बातों को पता करने के बाद उन बातों पर कोई भी विचार करते हैं कोई भी फैसला करते हैं लेकिन इसके अलाबा यदि हम जिड नाम वालों की बात करें तो जिड नाम वाले जो बहुत जयादा लोयल होते हैं. एबम कभी भी अपने जीवन साथी के साथ में कोई भी छल कपट नहीं करते हैं। मित्रो एन नाम बाले जातक इबम जिड नाम बाले जातक इन दोनों के बाड़े में इतनी बाते जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यानि कि आपको शादी अवश्य करनी चाहिए दोस्तों मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा शाथ में इस पेसल रासी को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबम इस वीडियो को आप कहां से देखते हैं आप वो भी कमेंट अबश्य करते एबम वीडियो हर जगह से यर करते तो हम सब मिल देखते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद